EffectiveAstrology चैनल पर आपका स्वागत है। आइए जानते हैं मेष राशि वालों के लिए यह सप्ताह कैसा रहने वाला है। 27 नवंबर 2023 से लेकर 3 दिसंबर 2023 तक यह सप्ताह कैसा जाएगा, आइए जानते हैं वीडियो में। इस समय अवधि के दौरान आप निरंतर अपनी जीवन शैली में सुधार करने का प्रयत्न करेंगे। आपकी चंद्र राशि के 12वें भाव में राहु बैठे होंगे और ऐसे में आप बेहतर स्वास्थ्य के लिए खुद को अपने आराम के क्षेत्र से निकालते हुए रोजाना नियमित रूप से योग, व्यायाम करने का फैसला भी ले सकते हैं। हालांकि इस समय आपको काम का ज़्यादा बोझ अपने ऊपर लेने से बचना चाहिए। इस सप्ताह आप कई गुप्त स्रोतों से और संपर्कों से अच्छा पैसा कमाएंगे, लेकिन इस दौरान आपके घरेलू खर्च में इजाफा आपके लिए बचत को और ज़्यादा मुश्किल बना देगा। इसलिए आपके लिए बेहतर रहेगा कि अपने अतिरिक्त धन को सुरक्षित जगह पर रखिए और ख़राब स्थिति में ही इसका इस्तेमाल कीजिए। इस सप्ताह आपका घर के बच्चों को ज़रूरत से ज़्यादा छूट देना आपके लिए भविष्य में समस्या खड़ी कर सकता है, इसलिए शुरुआत में ही उन पर और उनकी संगति पर नज़र रखते हुए ध्यान रखें कि वो किन लोगों के साथ उठते बैठते हैं। कार्यस्थल पर किसी से भी तब तक कोई वादा ना करें जब तक आप खुद यह ना जानते हों कि आप उसे हर कीमत पर पूरा करेंगे, क्योंकि संभव है कि आपके निजी जीवन में चल रही उठापटक के कारण आप किसी कार्य की जिम्मेदारी तो ले लें परंतु उसे पूरा ना कर सकें। विद्यार्थियों के लिए इस सप्ताह बुध महाराज आपके नौवें भाव में मौजूद रहेंगे और इसके परिणाम स्वरूप आपका हंसमुख चरित्र और बौद्धिक कौशल आपको शिक्षा में सफलता तो दिलाएगा, लेकिन इस कारण आप कई विद्यार्थियों को अपने विरुद्ध कर सकते हैं, क्योंकि संभव है आपकी बढ़ती सफलता को देख वो आपसे ईर्ष्या रखेंगे, जिससे आपको आगे चलकर परेशानी ही रहेगी। उपाय में इस सप्ताह को बेहतर बनाने के लिए आप प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और हमारी अगली वीडियो से जुड़े रहने के लिए इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें।